अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी अपनी ज़िंदगियों में खुश होंगे। मेरा नाम है फ़ातिमा और आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगी बहुत ही आसान और चंद मिनटों में बनने वाली Breakfast की recipe, जिसे आप लंच में भी बना सकते हैं, डिनर में भी बना सकते हैं। तो चलिए recipe को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने एक अदद कढ़ाई लेनी है और इसके अंदर आपने डालना है एक छोटा कप ऑयल का, यानी कि तेल का। ऑयल डालने के बाद आपने इसमें शामिल करने हैं प्याज, यानी कि अनियन। प्याज आपने डालने हैं छः अदद। यहाँ पे मैंने छः दरमियाने साइज़ के प्याज लिए, उनको कट कर लिया बारीक बारीक, वो इसके अंदर शामिल कर दिया। अगर आप कम लोगों के लिए बना रहे हैं तो प्याज की क्वांटिटी आप हाफ कर सकते हैं। ठीक हो गया। अब आपने यहाँ पे प्याज डालने के बाद क्या करना है, आपने इसको पकाना है। दरमियानी आंच के ऊपर आपने इसको पकाना है और इसको गोल्डन ब्राउन करना है। आपने इसको ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना, जस्ट सिंपल गोल्डन ब्राउन करना है आपने। ये आप देख सकते हैं मैंने इसे गोल्डन ब्राउन कर लिया है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। सो नेक्स्ट स्टेप में आपको चाहिए होंगे टमाटर और हरी मिर्चें। हरी मिर्चें मैंने दो अदद काट ली हैं। इसके अलावा मैंने इसके अंदर एक अदद साबित शामिल की है और टमाटर मैंने कद्दूकश किए हैं। ये तकरीबन पाँच अदद टमाटर हैं, आप ताज़े भी ले सकते हैं। So it's up to you. अब टमाटर और हरी मिर्चें डालने के बाद आपने इसको मिक्स करना है एक दफ़ा, और मिक्स करने के बाद अच्छे तरीके से जब ये मिक्स हो जाएगा तब आपने इसके अंदर स्पाइसेस डालनी है, यानी कि वन एंड हाफ टी स्पून जितना आपने इसमें नमक डालना है, हाफ टी स्पून आपने इसके अंदर हल्दी डालनी है और वन टीस्पून भर के आपने इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर डालना है। इसके अलावा आपने इसके अंदर शामिल करनी है हाफ टी स्पून जितनी रेड चिली फ्लेक्स, यानी कि लाल दादर मिर्चें। ये डालने के बाद आपने इसको मिक्स करना है। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आप बहुत कम पसंद करते हैं तो आप इससे कम डाल लीजिए, अगर आप स्पाइसी पसंद करते हैं तो इससे ज़्यादा डाल दीजिए। मैंने जितना डाला है ये नॉर्मल रेंज के अंदर आता है, तो जो लोग दरमियाना नमक मिर्च पसंद करते हैं वो इस तरीके से डाल सकते हैं, इतना जितना मैंने डाला है। इसके बाद आपने इसको मिक्स करना है, इसको थोड़ा पकाना है ताकि टमाटर का पानी ड्राई हो जाए और ऑयल ऊपर आ जाए। सो ये आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर आ चुका है। तकरीबन इसको छः से सात मिनट लगेंगे और मसाला आपका भुन जाएगा। इसके बाद आपने चार अदद अंडे लेने हैं। अंडों को लेने के बाद आपने सेपरेट बोल में इनको तोड़ लेना है और उसके बाद आपने इसको इस तरीके से मसाले के ऊपर डाल देना है। अंडे डालने के बाद आपने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, आपने लेना है एक अदद चम्मच और चम्मच की मदद से आपने इसको मिक्स कर देना है। इस तरीके से अंडे डालने से ये होता है कि अंडों का जो स्क्रैम्बल बनता है वो बहुत अच्छा बनता है। आप फेंट के भी इसके अंदर अंडे डाल सकते हैं, उससे ये होता है कि बहुत बिल्कुल कीमा बन जाता है अंडों का, और अगर आप इस तरीके से डालते हैं थोड़ा सा Scrambled egg बनता है और उसका मज़ा ज़्यादा आता है। ठीक हो गया। सो ये डालने के बाद आपने इसको मिक्स करना है, अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लीजिएगा। एंड आफ्टर that आपने इसको तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है। पाँच से छः मिनट के अंदर अंडे जो हैं वो पक जाएंगे, उनका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा, ऑयल ऊपर आ जाएगा। सो बेसिकली आपने इसको पाँच से छः मिनट के लिए आप भूनना है। ठीक हो गया। दरमियानी आपने आंच रखनी है और दरमियानी आंच के ऊपर आपने इसको पकाना है।
पाँच से छः मिनट के बाद आपके जो ये मज़ेदार सा सालन है ये बन के तैयार हो जाएगा। Anday Pyaz Ka Salan भी इसको कहा जाता है। इसके अलावा आप इसको कह सकते हैं कि ये Khagina कहलाया जाता है। सो ये बहुत आसानी से बन जाता है और बहुत मज़े का बनता है। इसको आप नाश्ते में, लंच में, डिनर में किसी भी टाइम खा सकते हैं। सो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पाँच मिनट गुजर चुके हैं। पाँच मिनट के बाद मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा फ्रेश कोरिएंडर स्प्रिंकल किया है और अब मज़ीद इसको मिक्स करके मैं एक से दो मिनट के लिए पकाऊंगी एंड आफ्टर दैट मैं चूल्हा बंद कर दूँगी, इसको सर्व करूँगी। टोटल टाइम जो इसको बनाने में आपका लगेगा वो हार्डली हार्डली 15 मिनट्स लगेंगे और उसके अंदर बल्कि उससे भी कम टाइम में ये तैयार हो जाएगा। और ये इतना अच्छा बनता है कि हर बंदा इसको खाना पसंद करता है। आजकल सर्दियाँ भी हैं और अंडे सब लोग खाते हैं, यूज़ करते हैं, तो इस तरीके से बना के खाएं, आपको यकीनन पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा नीचे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ वाले बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि उससे मेरे आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी और ये बिल्कुल फ्री है। सो लीजिए जनाब, हमारे मज़ेदार सी recipe तैयार हो चुकी है। सो इसके साथ साथ मुझे दीजिएगा इजाज़त। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ एंड अल्लाह निगहबान।